हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं विंसी टी टेन लीग में होने वाले आज के दूसरे मुकाबले की। एलिमिनेटर थ्री है ये, जोन सी टीम जीतेगी वो भैया फाइनल में पहुंच जाएगी, तो वो देख के चलना। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बीजीआर की टीम ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है, वैसे ही lsh की टीम ने भैया ऐसा तो है नहीं कि बेकार परफॉर्म करा है। एलिमिनेटर तभी खेल रहे हैं कि बढ़िया परफॉर्म ही करा होगा टूर्नामेंट में। lsh अपना पिछला मुकाबला जीत कर आ रहे हैं, बीजीआर ने भी बहुत बढ़िया बढ़िया परफॉर्मेंसेस दी हैं। अभी यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेटेड टीम आपको telegram पर मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं पर आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। और अभी सबसे पहले stats के ऊपर फोकस करेंगे, कौन से प्लेयर्स हमारे पास बढ़िया हैं उनके ऊपर फोकस करेंगे, ग्रैंड लीग स्ट्रेटजीज़ क्या होने वाली हैं, क्योंकि आपके पास क्रेडिट इशू आने वाला है, क्रेडिट इशू कैसे सॉल्व करेंगे वो भी मैं आपको भी यहाँ पर बता दूंगा। तो सारी की सारी डिटेल अभी डिस्कस कर लेंगे। अपडेटेड टीम telegram पे, telegram का लिंक नीचे। तो चलिए अभी हम यहाँ पर वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले वेदर रिपोर्ट की अगर मैं बात करूँ, चांसेस हैं 45% चांसेस हैं, ह्यूमिडिटी 75% है और टेम्परेचर अगर आप देखोगे तो भैया थोड़ा सा गर्म ही है 29 के करीब। तो क्लाउडी सबसे पहले होगा, उसके बाद यहाँ पर रेन के 45% चांसेस, उसके बाद 75% ह्यूमिडिटी। अब यहाँ पर pitch report अगर आप देखो, स्टार्टिंग में बॉलर्स को मदद दे रही है, उसके बाद जो है थोड़ा बहुत बैट्समैन को मदद दे रही है। तो स्टार्टिंग के ओवर्स में बॉलर ज़्यादा बढ़िया आपको परफॉर्म करके दे सकते हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की अगर आप बात करोगे 95 रन है और रिकॉर्ड ऑफ अगर आप चेजिंग की बात करोगे, दो बार जो है चेस करते हुए टीम जीती है, तीन बार यहाँ पर हारी है। तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस, पिछले पाँच मुकाबलों की परफॉर्मेंस आपको बता चुका हूँ, क्या एवरेज स्कोर रहा है, क्या पिच ने परफॉर्म करा है, क्या नहीं करा है। मेन बात क्या है हमारे पास, मेन चीज़ क्या है हमारे पास, मेन चीज़ है बीजीआर की फॉर्म। बीजीआर जीते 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 और पिछले तीन मुकाबले जो इम्पोर्टेंट थे, जो इन्हें जीतने चाहिए थे, उसमें से मतलब एटलीस्ट ये वाला भी जीत जाते ना तो वो था कि हाँ थोड़ा सा मोमेंटम वापस आ गया है। पर अब ये वाला मुकाबला भी नहीं जीते, मतलब जो लास्ट मुकाबला था वो भी नहीं जीते हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं रही है, तो वो देख के चलना। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। एच स्वेलो आपके पास है पाँच रन, पच्चीस रन, तेरह रन, सत्रह, चौबीस, बारह, चौंतीस और ग्यारह। तो एक ठीक ठाक परफॉर्मर आपके पास है जो कंसिस्टेंसी परफॉर्म कर रहा है। सिर्फ एक मुकाबले में डबल फिगर में नहीं गया, नहीं तो हर एक मुकाबले में डबल फिगर में अपने आप को लेकर गया है। दूसरे जो है हमारे पास ई स्टारवेट है, E Starwet is a good pick, thirty three, forty six, zero, छः, एक, तेईस, पच्चीस, तेरह। फिर उसके बाद के कॉटी आपके पास है जीरो हैश, हैश का मतलब यहाँ पे बैटिंग नहीं आई थी, फिफ्टी टू, अट्ठारह, तेईस, फिर उसके बाद एक, फिर चौबीस, फिर उनतीस, फिर चार, आज की टीम में मेरी टीम में ज़रूर होगा के कॉटी, हो सकता है बढ़िया आपको परफॉर्म करके दे जाए। डी हेक्टर आपके पास है, पिछले दो मुकाबलों में कुछ परफॉर्म नहीं करा है, मतलब पूरे टूर्नामेंट में एक मुकाबले में डबल फिगर पर गए हैं 27, उसके अलावा कहीं पर भी नहीं। ट्राई कर रहे हो ग्रैंड लीग में, नहीं तो आपके लिए एक के कॉटी डिफरेंशियल पिक रहने वाला है। डी हेक्टर आपके लिए ग्रैंड लीग पिक रहने वाला है। जी मतलब के डैम्बर की अगर मैं बात करूँ इज़ अ गुड पिक, 16 और 36 रन के साथ दो विकेट, फिर उसके बाद 26 रन, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आप देखो बैटिंग में इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं करा, पर स्टिल आपको पिछले मैच में थोड़ा सा बॉलिंग में कम बैक करते हुए दिखे। ए ब्राउन आपके पास है, A T S Brown is not a good pick, grand league choice आपके लिए। यहाँ पर के डैम्बर मतलब डोनाल्ड की अगर मैं बात करूँ, purely grand league choice. Small league में ट्राई कर रहे हो थोड़ा सा रिस्क रहेगा, पर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि अगर आप देखो इनके पॉइंट्स के हिसाब से जाओगे तो हाँ भैया सौ पॉइंट तो करीब करीब यहीं पर ही ले गए थे, और बचे हुए पॉइंट्स आपके पास 25 पॉइंट यहाँ पर, 25 पॉइंट यहाँ पर, 25 पॉइंट यहाँ पर, 175 तो ऐसे ही हो गए। बचे हुए और कितने वो मतलब कैचिंग वैचिंग के पॉइंट्स होंगे, तो ये देख के चलो इतना कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है डी डलचे। टीम में रख रहे हो तो या तो क्रेडिट इशू सॉल्व करने के लिए रख रहे होगे या तो इंटेंशनली रख रहे हो, क्योंकि ये एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, क्रेडिट इशू सॉल्व करने के लिए रख रहे हो तो इसकी जगह और भी प्लेयर हैं जो क्रेडिट इशू सॉल्व कर सकते हैं। वैसे भी मैंने भी रखा हुआ है तो वो भी देख के चलना। आर बिबली आपके पास है, के विलियम्स आपके पास है, दोनों प्लेयर्स बढ़िया। मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई, जेड प्रोविनेंस तीन मुकाबलों में बहुत बढ़िया परफॉर्म और उसके अगले चार मुकाबलों में ज़रा भी परफॉर्मेंस नहीं। बॉलिंग करवा रहा है, ऐसा नहीं है कि बॉलिंग नहीं करवा रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे यहाँ तक जेड प्रोविनेंस ने बॉलिंग भी करवाई है, पर पिछले मुकाबले में बॉलिंग नहीं करवाई है। ग्रैंड लीग में मेरी टीम में ज़रूर रहने वाला है जेड प्रोविनेंस। क्यों रहने वाला है? क्योंकि पिछले मुकाबले में बॉलिंग नहीं करवाई, तो हो सकता है ओपोनेंट को सरप्राइज़ करने के लिए यहाँ पर जेड प्रोविनेंस आज बॉलिंग करवा जाए और विकेट भी चटका जाए, तो वो देख के चलना। नीचे अगर आप बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे तो आपके बॉलिंग डिपार्टमेंट में सही ठीक ठाक प्लेयर्स हैं, जैसे किमाली विलियम्स आपको कंसिस्टेंसी बॉलिंग करवा के दे ही रहा था, पर पिछले मुकाबले में नहीं कर पाया बढ़िया। डी डलचे एक ठीक ठाक पिक, यहाँ पर अगर आप देखो एक विकेट यहाँ पर चटकाई, उस मतलब वही है भैया, डी डलचे दो भी करवा सकता है, एक भी करवा सकता है। लगातार जो आप देखोगे वो एक ही ज़्यादा करवा रहा था, दो पिछले ही मुकाबले में करवाया और जहाँ पर तीन विकेट चटकाई वहाँ पर। अब अगला अगर आप देखोगे तो भैया आर बिबली आपके पास है, करीब करीब दो ओवर और एक विकेट, फिर उसके बाद के डैम्बर दो ओवर और दो विकेट, उसके बाद डब्ल्यू सैमुअल्स दो ओवर और जीरो विकेट। नीचे आ जाओ, नीचे आपको बॉलिंग करते हुए मतलब हर एक प्लेयर के stats दिख जाएंगे, हर एक प्लेयर के हैं। यहाँ पर अगर कोई नया प्लेयर आता है तो उसके stats आपको telegram पे प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। LSH की अगर मैं बात करूँ, मेन बात यह है कि भैया आ गए हैं फॉर्म में वापस। लगातार अपने तीन मुकाबले हारे थे, पर फिर स्टिल फॉर्म में आए, फिर यहाँ पर हार गए, पर अब पिछले दो मुकाबलों में बिल्कुल सेम स्कोर लाइन रही इनकी, 95 पे 1, 95 पे 1। मैं जब उतार मतलब वो भी कर रहा था ना कि अपने stats इकट्ठे कर रहा था तब मुझे हो गया यार 95 वाला तो मैंने मैच कवर कर रखा है, तो फिर ये दोबारा 95 वाला कैसे आ सकता है। फिर मैंने देखा अच्छा 95 पे 1, 95 पे 1 के सेम स्कोर लाइन रहा इनका, पर दोनों मुकाबलों में चेंजेस क्या हुए वो मैं आपको बताता हूँ। एस ब्राउन ने यहाँ पर परफॉर्म नहीं करा था, पर यहाँ पर परफॉर्म करा, और वही वाला जो एक पैटर्न अगर आप देखोगे एक मुकाबले में चला, यहाँ पर नहीं चला, फिर चला, फिर नहीं चला, फिर चला, फिर शायद ना चले। डी मोलोनी आपके पास है, पिछले दो मुकाबलों में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस और इसे आप ड्रॉप नहीं कर सकते हो। डी डगलस आपके पास है, उनतीस रन के साथ दो विकेट पिछले तीन से चार मुकाबलों में, मतलब यार यहाँ से देख लो आप, कहाँ से स्टार्टिंग से लगा लो, मैं तो स्टार्टिंग से बढ़िया लग रहा है ये प्लेयर, तो एज अ कैप्टनसी बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। K Hodge is a good pick, is a great pick. मैं के हॉज को रख के लेकर जाने वाला हूँ, एक डिफरेंशियल पिक आपके पास है, क्योंकि ये देखो तीन तो शायद सभी के सभी लेकर जाएंगे, एस ब्राउन को कई सारे छोड़ने ही वाले हैं, तो एस ब्राउन को छोड़ना एक रिस्क भी है और अगर आप रख के भी लेकर जाते हो वो भी रिस्क है। और बी स्टेपलॉन पिछले मुकाबलों में बढ़िया परफॉर्म करा है, पर क्या बी स्टेपलॉन ने पिछले मुकाबले में विकेट चटकाई है? दो विकेट चटकाई है, मेन बात यह है। और पिछले दोनों मुकाबलों में, मतलब बैक टू बैक दो मुकाबलों में दो दो विकेट इसने चटकाई हैं। उसके बाद अगर आप देखोगे आपके पास जो है ओ लुइस हैं, यहाँ पर दो विकेट, यहाँ पर दो विकेट और यहाँ पर एक विकेट। नीचे प्लेयर्स ने कुछ नहीं करा है, जे वुड ने भी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म नहीं करा है। ऊपर के ही प्लेयर हैं, बी स्टेपलॉन या ओ लुइस तक आप मान के चलो कि ये प्लेयर्स अगर आपकी टीम में हैं, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, छः प्लेयर्स आपको मिल गए, छः के छः ले जाओ और ऊपर वाली टीम से पाँच ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऊपर वाली टीम पाँच ही प्लेयर्स आपको दिखेंगे। एच स्वेलो शायद मैं ना लेकर जाऊँ, ई स्टारवेट मेरे पास है, के कॉटी मेरे पास है, के कॉटी ड्रॉप करना चाहते हो कोई दिक्कत नहीं, के डैम्बर आपके पास होना चाहिए, आर बिबली और यहाँ पर किमाली विलियम्स। तो एक दो तीन चार पाँच, इसमें से एक मैंने आपको बोला कि के कॉटी को ड्रॉप करना चाहते हो के कॉटी को ड्रॉप कर सकते हो, इन दोनों में से कोई एक। अगर क्रेडिट इशू नहीं आता है, ये आपके लिए ऑब्वियस टीम रहने वाली है, ये आपके लिए फाइनल टीम रहने वाली है। छः पाँच का ऑप्शन यहीं पर ही बता दिया है। बॉलिंग डिपार्टमेंट अगर आप देखोगे तो आपके पास बॉलिंग डिपार्टमेंट के हॉज दो ओवर करवा रहा है और इसीलिए मैं जो है इसे रख कर लेकर जाने की सोच रहा हूँ, क्योंकि भैया आपको बैटिंग भी करवा कर दे रहा है, बॉलिंग भी। बी स्टेपलॉन आपके पास है दो ओवर दो विकेट, उसके बाद जे हेवुड आपके पास है दो over zero wicket, D Douglas आपके पास है दो ओवर दो विकेट। तो वो देख के चलना, ओवर्स भी बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं प्लेयर्स और यहाँ पर आपको बैटिंग भी बढ़िया करके दे रहे हैं। नीचे आ जाओ, आपको हर एक प्लेयर के stats मिल जाएंगे, कोई सा भी नया प्लेयर आता है उसके stats telegram पे प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी जो हम यहाँ पर टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं। टीम की बात डिस्कस करने से पहले जिन भाई ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाई ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर। अब देखो आपके पास पिक्स क्या क्या है। मैंने वही एस ब्राउन को हटा के मैं ये देख रहा था कि भाई के हॉज रख सकता हूँ क्या मैं, हाँ वो मैं रख सकता हूँ, पर मेन बात यह है मैंने डब्ल्यू सैमुअल्स रखा है यहाँ पर, जो एक रिस्क है डब्ल्यू सैमुअल्स को रखना, और आपके पास और कोई बढ़िया प्लेयर है नहीं। नौ क्रेडिट आपके पास बचते हैं, साढ़े आठ से आप डी डेल्चे लेकर जा सकते हो। पहली टीम में नहीं लिया था डी डेल्चे, पर ये वही वाली टीम है, थोड़ा सा रिस्क, थोड़ा सा मतलब वैसे अगर आप देखोगे तो आप क्या कर सकते हो, इसमें चेंजेस बहुत ज़्यादा हैं। चलो अभी पहले नॉर्मल पिक से शुरू करते हैं। ई स्टारवेट हर एक टीम में होगा ही होगा। एस ब्राउन अगर आप लेकर जाना चाहते हो, एस ब्राउन का भी एक ऑप्शन आपके पास है। दोनों प्लेयर्स आपके लिए स्मॉल लीग में रहेंगे, स्मॉल ग्रैंड लीग में भी रहेंगे और ग्रैंड लीग में दोनों में से कोई एक। फिर उसके बाद डी मलोनी आपके पास है, एच स्वेलो और डी हेक्टर, तीनों प्लेयर्स बढ़िया और तीनों प्लेयर्स आप ट्राई कर सकते हो। ए टी एस ब्राउन बहुत नीचे आ रहा है, आर विलियम्स बहुत नीचे आ रहा है। ये तीनों चारों प्लेयर्स एक रिस्की ग्रैंड लीग जो आप बना रहे होंगे वहाँ पर आपके पास ये तीनों के तीनों प्लेयर्स आ सकते हैं और तो कहीं पर भी नहीं है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, डी डगलस आपके पास हैं, के डेम्बर आपके पास हैं, के हॉज आपके पास है और के कॉटी। चारों प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है, पर वही है चारों प्लेयर्स आप लेकर नहीं जा सकते क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में हो जाएगी दिक्कत। तो वो, वो चीज़ सॉल्व करने के लिए आप के हॉज को ड्रॉप कर सकते हो अगर आप करना चाहते हो तो, नहीं तो मतलब के Hodge is a good pick, आपको बढ़िया टीम बन के दे रही है। ये भी पर ये मैंने बनाई नहीं थी, कॉम्बिनेशन मैंने पहले सोचा नहीं था, पर अब मैं सोच रहा हूँ और बढ़िया मुझे लग रहा है कॉम्बिनेशन। के कॉटी आपके पास है, डब्ल्यू सैमुअल्स। एक चीज़ आप ये कर सकते हो, अगर आपको क्रेडिट बचाना है और आपको एक बढ़िया प्लेयर भी नहीं छोड़ना है तो उसमें डी हेक्टर आप छोड़ सकते हो, पर मेन बात यह है बैटिंग सेक्शन में और कोई बढ़िया प्लेयर है नहीं। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं कि Kimali Williams is a good pick, is a best pick, is a मतलब one of the greatest pick for this match. पर आप ड्रॉप किसे करने वाले हो, मेन बात तो ये रह गई, क्योंकि भैया अगर आप डी हेक्टर को ड्रॉप करते हो और उसकी जगह आर विलियम्स रखते हो तो कोई मतलब नहीं बनता वो टीम का, क्योंकि आर विलियम्स परफॉर्म नहीं करने वाला है, डी हेक्टर करने वाला है परफॉर्म। अब मेन बात यह है बी जी आर के साढ़े आठ, साढ़े आठ, साढ़े आठ, तो इन्हें करते हैं ड्रॉप। यहाँ से लिया बी जी आर का ये प्लेयर, यहाँ से लिया डी हेक्टर को। अब बचते हैं साढ़े आठ, साढ़े आठ के क्रेडिट। साढ़े आठ क्रेडिट में एक तो आ जाएगा आपके पास आर बिबली अगर आप रखना चाहते हो, पर दूसरा प्लेयर ना एल एस एच का आ नहीं पाएगा, क्योंकि नौ क्रेडिट यहाँ पे हो गए, आठ और साढ़े आठ क्रेडिट कहाँ से लेकर आओगे, कोई मतलब नहीं है वो आठ और साढ़े आठ क्रेडिट का, क्योंकि आठ क्रेडिट का एस बॉस्कॉम खेलेगा नहीं। आर बिबली लेते हैं भाई यहाँ से, और यहाँ से एक साढ़े आठ क्रेडिट का प्लेयर मैं और ले लेता हूँ, वो है मैं मतलब अगर मैं नौ का लूँगा तो आठ क्रेडिट का कुछ बचेगा नहीं। ए हंट खेलेगा नहीं, सी हैकशॉ खेलेगा, तो सी हैकशॉ आप लेकर जा सकते हो। एक ऑप्शन आपके पास ये है, पर ये बहुत बेकार ऑप्शन है मेरे हिसाब से। तो के स्ट्रॉट खेल जाए तो मैं के स्ट्रॉट को ले जाऊंगा और ये टीम मैं बना लूँगा, क्योंकि आर बिबली को मैं ड्रॉप नहीं करना चाहता हूँ किसी भी हालत में। तो ये भी टीम आपके पास एक बढ़िया ऑप्शन रहेगी। थोड़ी सी डिफरेंशियल पिक्स के साथ टीम है। यहाँ पर के स्ट्रॉट मैं नहीं रखना चाहता था, पर के स्ट्रॉट मुझे रखना पड़ रहा है। और तो टीम बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। एक टीम आपको ये बता दी। अब मैं सोच रहा हूँ टीम सेव ही कर लूँ क्या, क्योंकि फाइनल टीम में फिर इतना वो करना पड़ता है। तो यहाँ पर अभी के लिए बीस टेपलॉन लेकर जा रहे हो, पिछले दो मुकाबलों में दो दो विकेट इसने झटकाई हैं, कंसिस्टेंसी इसके पास है, तो ट्राई कर सकते हो। मेरे हिसाब से आप ट्राई, मतलब आपको ट्राई करना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप ट्राई ना करो। यहाँ पर बहुत तगड़ा पिक हो सकता है ये।
एक चीज़ ये कर सकते हो, पर यार क्रेडिट इशू नहीं है तो क्रेडिट इशू है, मतलब क्रेडिट इशू नहीं है क्या बोल रहा हूँ। यहाँ पर सबसे पहली टीम की अगर मैं बात करूँ, कैप्टनसी दे रखी है वो डी डगलस को दे रखी है, वाइस कैप्टनसी के डेम्बर को दे रखी है, स्टारवेटा, फिर उसके बाद एस ब्राउन है, डी हेक्टर है, स्वेलो, डी मलोनी, डब्ल्यू सैमुअल, फिर उसके बाद जेड प्रोविनेंस, आर बिबली और ओ लुइस। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है, मतलब sorry small league favourable team है। ग्रैंड लीग में भी लगा सकते हो, वैसे कोई दिक्कत नहीं है ग्रैंड लीग में भी अगर इसे लगा दोगे, पर मैं मेरे हिसाब से स्मॉल ग्रैंड लीग में ज़्यादा बढ़िया ये टीम रहेगी। ग्रैंड लीग को भी छोड़ दो, स्मॉल ग्रैंड लीग में फोकस करो। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दूसरी टीम, कैप्टनसी यहाँ पर डी डगलस, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर एस स्वेलो, फिर उसके बाद यहाँ पर E Starwet, S Brown, D Hector, फिर उसके बाद यहाँ पर डी मलोनी। रिस्की टीम है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना इस टीम को। ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीसरी और आखिरी टीम की अगर मैं बात करूँ, ये भी ग्रैंड लीग की team, H Swallow, D Maloney, captaincy vice captaincy. Team देखोगे ज़्यादा स्टेबल टीम ये है, पर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी थोड़ी सी हिला रखी है मैंने, और यहाँ पर एटीएस ब्राउन रख रखा है जो बहुत बड़ा रिस्क है। फिर उसके बाद के डेम्बर आपके पास है, डी डगलस आपके पास है, के हॉज आपके पास है, जेड प्रोविनेंस, डी डेल्से, ओ लुइस, एस ब्राउन और ई स्टारवेट। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल है। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, telegram के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।